प्रेमित्रों नमश्कार आज मेरे ओफिस में मेरे साथ मेरे सहयोगी कार्तिक राबल जी एमदाबाद से जिनका दिल्ली के अंदर भी सेंटर है राजीब गोईल जी जिनके प्रोगाम दिल्ली में दूसरा प्रोगाम होने बाला है पहला प्रोगाम कार्तिक जी का भी बड़ा जबरदस्त हुआ था और राजीब जी का भी प्रोगाम जबरदस्त हुआ था और राजे सर्मा जी तीनों आज हमारे पास हैं और हमारा ये स्टूडियो पॉड्कास्ट वाला है मिलने के लिए आए थे तो मैंने कहा क्यों ना आज आपके प्रोगामों की प्रोमोशन भी कर दी जाए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा क्यों कि जब टीवी वाले टीवी चैनलों पर वो फिल्म वाले आते हैं तो क्यों नहीं पर जम्मेलन वाले आए तो मित्रो अब मेरे इधर राजीव गोईल जी अभी अभी इनका माया पुरी के अंदर एक बड़ा अच्छा प्रोगाम हुआ था और उसकी ओपनिंग भी का आर्तिक रावल जी ने कहा था कि आप वास्तू पर बोलिये तो वहां भई मैं एमदाबाद के अंदर जो लोग आप बोलोंगे मैं उसी टॉपिक पर बोलूँगा राजीव गोईल जी अपना सेकंड जो इनका जोतर सम्मेलन है वो इस वार किसी फैविस्टार में नहीं है क आप राजीव जी के खुद आप उनकी वाणी से सुनिए दिर्यवाद आपका दोस्तों सबकर नमश्कार इस प्रोग्राम में ये प्रोग्राम दो जून को है दो जून दिन रवीवार पड़ेगा इसकॉन टेंपल संतरंगर इस्ट आफ क्लाश में प्रोग्राम है ये प्र बूमी पर आजिव प्रूप रहा है प्रूप रहा है कि हमने फर्स टाम ये डिसीजन लिया और इसको हमने इंपलिमेंट भी किया सर के आशीरवाद से हमने इस पोग्राम में तीन चीज का मुख्य तोर पर दियान रखा है एक जो लोग महां हैं उसको प्रभू का आशीवा जाता है मंदिर की अपनी एक संस्ता है फूड फॉर लाइफ उसको जाता है जुसका काम है अंड़ प्रिविज्ज लोगों को भोजन के वाला इन अधर वे जो अराशी खटी होई वह दानपुन में गई वह समास के कल्याण में गई आपके द्वारा ये धनराशी सत्य करम म दूसी बात तीसी बात जो लोग आ रहे हैं वहाँ पे उन सबका विशेश धियान अखा किया है सुबह ब्रिक फास्ट लंच और फिर हाई टी में उनका समान है उनका वार है और की स्पीकर्स जो हैं जैसे रावा सर महाँ पे की स्पीकर्स के रुपे आएंगे प्रदा रहे हैंगे आपके साथ इंतरे वर्षोगन का ग्यान है ग्यान के समुंद रहे हैं मैं तो बोलूँगा इस टाइम जोतिश समाज के यह ब्रैंड अबसर हैं इनको सुनना इनसे ग्यान लेना जितरा बटोर सकों उतरा बटोर सकते हैं यह पूरी ओशन है ठीक और इसे पकार से समब्सक्राइब का सुबवें और समाफ्ती पांच बहीं होगी पांच मेरी कि समाप्ती के टाइम बे भी इसकौंद टेंपल की तरफ से हमें कॉंपली मेंट्री एसे जितने लोग इसमें प्रादर रहें सर्थ इसका लाइटन तॉंद नावल होता है इसकौंद टेंपल का संतनगर में होने वाला है इनका प्रोग्राम अभी ये सेकंड है पहला बहुती भब प्रोग्राम हुआ था जवर्दस प्रोग्राम हुआ था और खुद भी बिद्वान है पूनम जी और रजीब जी रजीब जी मैं आप से कुँँगा एक बार सभी दर्सकों का अपना नंबर दे दे और नंबर बता दे तो अच्छा रहेगा लोगों को एक तो इंट्री करने में आसानी रहेगी और मैं आपको बता देता हूं मैं इनके प्रोग्राम में भी रहूंगा और ।शमान्स कुंडली मैंने सीरीज तुर्ओ करी अभी लोग बोलते थे कि भी रावजी कभी 90 कि 100 बोल देते थे कि अभी मेंने राजेच जी हमार साथ राजेच जी भी है अभी सीरीज की है 10 possessed के उपर के लोग कौन से काम में कामियाब हUNGगे. अच्छे जोट सी बनेंगे क्या. उसमें अभी मैंने मेंच लगन के उपर कौन से काम सूट करेंके उसकी जानकारी में, हम्दाबाद में भी दूँगा और यहां भी दूँगा. राजीब स्लीद जी, आप अपना नमबर दे दीजे एक बार रेजिस्ट्रेशन के लिए और आप जो दो जून को होने वाला इसमें ज़ादा ज़ादा रेजिस्ट्रेशन कराइए ग्यान की बाते होंगी वहाँ पर इदर दर की कोई बात होने वाली नहीं है राजीब जी आप बताईए अपना नमबर बताईगे यétais पारी पीट करता हूँ दोडिय werden जिरो नमबर बता रहा हो मैं आपको दोलाइगे अब साने बाजीळी अब अमारे साथ में राजेश सर्माजी आपने देखा है कितनी बार मेरे साथ Real में होते हैं मेरे साथ जाते भी हैं वो भी आजाए हुए हैं वो भी एंदाबाद में भी रहेंगे मुक्यतिती के तौर पर और दो जून के प्रोगाम में राजीब जी वाले प्रोगाम में भी रहेंगे और इनको भी सुनने का आपको मौका मिलेगा राजीब जी के प्रोडाम के लिए भी और कार्थिक के प्रोडाम के लिए भी आप राजीब जी एक बार अपने फोर्णोरों को और जो जोटसी हैं उन सब को एक बार बताएए किया आप लोग भी वहाँ पर पोच rental下 चेह味 आता दी आरं वैसे तो देखो सारी रूप लेखा तो आदरणिय ब्राता श्री ने भी बता दी कर्तिक Țी ने भी बता दी और राजी जी नीं भी बता दी लेकिन मैं आप लोगों को यही कहने वाला हूँ कि जैसे एम्दाबाद का प्रोगराम है आठ मई से लेकर के तेरा मई तर और दो जुन का राजीव जी का प्रोगराम है इन दोनों ही प्रोगराम में ज्यान की गंगा वहेगी आदरनीय ब्राताश्री का जब जब मैंने स्पीस सुना है उसमें कुछ न कुछ नया मेरे को प्राप्त हुआ है अला कि देखो जो तिस जो है ये सामुद्रिक शास्त्र बोलते हैं और आज मैं इस उम्र में भी अपने आपको एक छात्र समझता हूं और भाई साथ से तो बहुत कुछ सीखा है और सीखते रहेंगे तो उसी तरीके से आप लोगों के लिए भी एक ये सुनेरा मौका है अगर मुझे सुनना चाते हैं और जो भी प्रिशन आपके दिमाग में हैं उनके बारे में जानना चाते हैं दस की दस सब्जेक्ट मैं आपको बता देता हूं मैं कौन से सब्जेक्टों पर जिनको मैं पढ़ाता हूं जैस रेका, वास्तु सास्त, निम्रोलोजी, मेडिकल एस्टोलोजी, या प्रोफेसर्न एस्टोलोजी, जो भी सब्जेक्ट पर आपको लगता है, कि हमें सटीक जानकारी चाहिए, इन तौनों प्रोग्रामों के अंदर, मैं इन सब की जानकारी दूँगा, और आप जरूर पदार झाल